हलो फ्रेंज, वालकम बाग दिमाई अजब चानल तो चल्डे बिना किसी देरी के हमारा न्यू जामा शेरो करते है मुवी के शेरवारत में शाओ फ्लोर पर गिले हुए वाइन को क्लीन कर रहा होती है और वो मिस्टर लू को थोड़ा पीचे हटने के लिए बोलती है गलास एक के करके पीने के लिए भूलता है इसके बाद में एक आखी गलास होता है जिसमें वो बंदा ट्रॉक्स मिला रहा होता है तो मिस्टर लू ये सब देख लेते हैं फिर वो शाओ को वो गलास पीने से मना कर देते हैं और शाओ वहाँ से चली जाती है लेकिन फिर इसके बाद में हम शाओ को एक फैबिलिस रेड मर्सेडिस कार से उतर देवे देखते हैं और वो अपने कंपनी के अंदर जाती है जहाँ पर वो अपने एंप्लोईस को एक सीक्रिक टास करने के लिए बोलती है तो वो लोग बता करते हैं कि यह जो पार्टी है वो मिस्टर लू ने और्गिनाइज करी है और उनका सारा जो भी पेमेंट होगा वो मिस्टर लू ही पे करने वाले है और वो पार्टी का दिन आही जाता है जहाँ पर सभी लोग मिस्टर लू की तारीफ कर रहे होते है कि मिस्टर लूग कितने हैंसम और रिच है ये तो स्कॉलेज टाइम से भी बहुत जबना ब्यूटिफल हो चुके है और उसके बाज़ी में खड़ी शीन के साथ वो लोग उनको लब बस मानने लगते है और ये भी बोलने लगते है कि शाओ ने इनके साथ प्रेक अप करकर बहुत बुरा किया और इसको बहुत बचतावा होगा प्रेक अप का इतने में शाओ की एंट्री फेटरिस के ज्रेस में होती है लोग शाओ को देकर पहचान जाते है कि ये तो हमारी कॉलेज की शाओ है जिसके बारे में बहुत तारीफ होती थी अब इसे क्या हुआ ये यहाँ पर एक मामूली फेटरिस का काम करती है तो फेशीन जान मुझके अपने हाथों से वाइन का ग्लास के जाते थी है जहाँ पर शाओ जब उसे क्लीन करने के लिए जाती है तो मिस्टर लू से बोलने लगते है कि मैं अभी भी तुमारी हेल्प कर सकता हूँ तुमारे साथ ऐसा क्या हुआ जो तुम्हें वेटरिस बनना पड़ा यहाँ पर शाओ से बोलने लगती है कि मुझे किसी की भी हेल्प की जरुवत नहीं है मैं खुद को सपोर्ट कर सकती हूँ यहाँ पर मिस्टर लू से समझाने की बहुत कोशिश करते है तो फिर शाओ उनसे कहने लगती है कि मैं गंदे लगो के मुझे नहीं लगती और इतना बोलकर वो वहाँ से चलने जाती है जहाँ पर उसके पीछे पीछे मिस्टर लू आने लगते है तो फिर शाओ अपने एंप्लॉई से बोलती है कि एक फू नाम का आदमी होगा उसके ट्रिंक्स में तुम ट्रक्स मिला देना और पुलीस को बुला कर उसे करिफदार कर देना इतने में ये मिस्टर लू पीछे से आ जाते है तो शाओ को समझाने के कोशिश करते है लेकिन वहाँ पर शाओ का पीटा आ जाता है तो मिस्टर लू को समझाने लगता है कि शाओ की अब शादी हो चुकी है इसके बाद मिस्टर लू पोलने लगते है कि तुम मेरे साथ ऐसा गुना कैसे कर सकती हो जाई जी के साथ शादी भी कर ली यहाँ पर जाईजी उसे बहुत पहले प्रपोस करने आता है लेकिन मिस्टर लू जाईजी से कहते है कि शाउ सिर्फ मेरी ही बंदी है यहाँ पर लू बोलने लगता है कि यह बच्चा कितना अगली है तो फिर उसका बच्चा बोलने लगता है कि मैं अगली नहीं हूँ, मेरे डान इतने हंसम है तो फिर मैं भी तो हंसम हूँ और यहां पर वो बच्चा उसे चिड़ाने लगता है, फिर शाओ उसे लेके वहाँ से चली जाती है यहां पर मिस्टर लू कार में बैटकर शाओ की फोडो देख रहे होते हैं और इन्हें यकीन नहीं हो रहा होता कि इसके शाओ ही हो गई है यहां पर वो इसकी फोडो कार से बाहर फिकने की कोशिश करते हैं बट वो ऐसा नहीं कर पाते और बहुत एमोशन हो जाते है फिर मिस्टर लू जब अपनी कार से जा रहे होते है तब वो पांक में जाईजी को देखते है जो किसी ओ अलर्की के साथ होताए तो फिर वो उसकी फोडो कीच कर बहान निकलते है जहा पर वो उसे एक पंच मारते है तो जाईशी बोलने लगता है कि तुम्हें क्या चाहिए तो यहाँ पर मिस्टर लू बोलते है कि तुम अपनी वाइफ पे कैसे चीट कर सकते हो और इतना बोलकर वो वाँ से निकल जाते है फिर जाओ अपने पैरेंट से बात कर रहे होती है जापर उसके डाड उस पर बहुत चिला रहे होते है कि तुम शादी से पहले प्रेगनन कैसे हो सकती हो यहाँ पर वाँ अपने डाड को समझाने की बहुत कोशिश करती है लेकिन वो समझ नहीं पाते दूसरी और जब वो बहार निकलती है तो मिस्टर लू उसका वेट कर रहे होते है और मिस्टर लू तो वो उनसे पूछती है कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हो तो मिस्टर लू उसे वो फोट बताते है और उसे जाईजी के साथ डैवोस लेने के लिए बोलते है यहाँ पर शाओ बोलने लगती है कि मैं उससे डावस नहीं लूँगी तो फिर मिस्टर लू शॉक हो जाते है और इतने में ही उन्हें उनकी बेटे का कॉल आता है तो फिर शाओ से बोलती है कि मेरे बेटे को एक ऐसा फादर चाहिए जो उसका त्यार रख सके लेकिन तुम्हारे पास तो और इटी एक बीटा है यहाँ पर लू पूर ले लगता है कि तुम्हारे पास भी तो बीटा है इसमें कौन सी बरी बात है और इतना भूलकर वो बहाँ से चली जाती है दूस्टी और मिस्टर लू अपने सेकेटरी को शाओ और जाईशी के बारे में पता लगाने के लिए बोलते है यह अन्याहा पर हम मिस्टर लू की बेटे को पानी से खेलती हुए देखते है जो मेट्स को परिशान कर रहा होता है लेकिन जैसे ही वो अपने डाट को आते हुए देखता है वो अपने बाल की ले कर लेता है और अपने डाट को बोलने लगता है कि यह मेट्स मुझे परिशान कर रही थी तो उसके डाट उन्स अभी को महाँ से फायर कर देते है तो फिर वो अपने सेकेटरी को एक बीबी सीटर डूने के लिए कहते है इतने में उसकी मॉम आ जाती है और बोलने लगती है कि तुम्हें बीबी सीटर डूने के क्या ज़र्वत है तुम्हें उसकी मॉम को डूनो और वो शीन के साथ बहार आती है और बोलने लगती है कि मुझे शीन बहुत पसंद है तो तुम लग आपस से बात कर लो, मैं जाती हूँ यहाँ पर शीनु से बोलती है कि मैं बाजु वाले घर में ही रहती हूँ तो क्या तुम मुझे डौफ कर सकते हो तो लू बोलने लगता है कि बाजु वाले घर में ही तो रहती हो, खुद चली जाओ ना इसके बाज़ में जब लू का बेटा अपने स्कूल में होता है तो उस शाओ के बेटी से जलिस फील कर रहा होता है क्योंकि वो फुरी क्लास में फर्स आया होता है तो वो उसके बारे में बुरा बुरा बात करने लगता है और इसकी मॉम के बारे में भी बोलने लगता है कि तुम्हारी मॉम तो एक बेटरिस है जो रोज रात को किसी और के बोलने पे बहुत जाता च्रेंग करती है तो फिर शाओ के बेटी को गुस्सा आ जाता है वो उसे तक का मार देता है तो फिर लुक का बेटा रोने लगता है इतने में ही वहाँ पर टीचर आ जाती है जो शाओ के बेटे को छिलाने लगती है और बोने लगती है कि तुम्हें तमीजाम की चीज नहीं है क्या मैं तुम्हारे स्कूर्स कट कर रहे हूँ और अब हमारे क्लास में सबसे फर्स लड़का है मिस्टर लुका बेटा यहाँ पर शाओ का बेटा बोलता है कि यह तो अनफेर है यहाँ पर वो टीचर उससे उल्टा जवाब देते हुए बोलती है कि तुम्हारी मॉम हमारी स्कूल को क्या ही दे सकती है एक बियर की क्लास और इतना बोलकर वो इसकी माम को कॉल करकर बुलाती है माफी मांगने के लिए फिवा परशीन और मिस्टर लु आ जाते है जो सिफ फोशे रखती है कि बेटा तुम्हें बुले किसने किया तुफरो रोते हुए नाटक करता है और बोले लगता है कि इसने मुझे मारा यहाँ पर शीन शाओ के बेटे को नीस पर आके माफी मांगने के लिए कहती है और बोले लगती है कि तुम्हें बता भी है कि तुम्हारा डाट कौन है तो फिर शाओ का बेटा लु की तरह पिशारा करता है लू का बेटा उसके पास आगे और रोने की आक्टिंग करता है जहाँ पर लू भी उसे माफी मांगने के लिए बोलता है और कहने लगता है कि तुम तो बिलकुल अपने डाट की तरह हो जूटे और बुली करने वाले यहाँ पर शीड और लू तोनों के दोनों उस बिचारे के उपर बढ़कुलते है और इते में ही वहाँ पर उसकी माम शाओ आजाती है जो बोलने लगती है कि तुम मैंसे किसी को शरम नहीं है या एक लोते बच्चे को तुम लग पुली कर रहे हो यहाँ पर मिस्टर लू शाओ के हस्बन के वराई करने लगते है और कहने लगते है कि तुमारा बेटा तो बिल्कुल जाईशी के तरह चूटा है और लोगों को मारता भी है तो शाओ को गुसा आ जाता है वो उसे थपर मार देती है लेकिन जैसे ही वो उसे दूसरा दपर मारने जाती है लू उसे पकर लेता है फिर वहाँ पर लू का बारी कार आता है जो उसे बोलने लगता है कि मिस्टर शाओ जब स्कूल से ड्रॉप आट हुई थी तो वो आपकी बेटे के साथ प्रेक्टिन थी यहाँ पर लू को बिलीव नहीं हो रहा हो था तो शाओ बोलने लगती है कि यह तुम्हारा बच्चा नहीं है यह साईजी का बच्चा है और मैं थब भी उससे साथ भी थी यहाँ पर शीनों से बोलने लगती है कि तुम इतने गिरी हुई कैसे हो सकती हो यहाँ पर मिस्टर लू को लगता है कि उसका बेटा वही है लेकिन शाओ उसे जूड़ जूड़ बोलने लगती है जब शाओ उसे लेकर जाने लगती है तो उसकी ग्रैंट मामा पर आ जाती है तो उसके बेटे का कान पकड़ कर बोलने लगती है कि तुम ही हो जिसने मेरे बच्चे को बुली किया तो फिर वो शाओ को बोडिगाज से पकड़ा लेती है और उसे थपड़े माने लगती है तो फिर मिस्टर लू से रोक के कहते है कि आपने जिसे थपड़ मारा है वो आपका ग्रांट सन है यहाँ पर उस औरत को बहुत बुरा लगने लगता है तो फिर शाओ बोलने लगती है कि कौन से बगवास तुम कर रहे हो तो मिस्टर लू से बोलते है कि मैंने पहले ही तुम्हारे बेटे के बाव ले लिये थे और मैंने उसका टी अने टेस्ट करवाया और उसमें रिजल्स यही आया है कि यह मेरा बेटा है इसके बाव ने वो ग्रानमा उन दोनों को वाँ से जाने देती है फिर शाओ और उसका बेटा आपर से बात कर रहे होते है तो शाओ उसे समझा लें की कोशिश करती है कि तुम्हारे टाइट जो रियल लाइफ में है वो जाईजी ही है फिर जाओ जब अपने बेटी के लिए पेस्ट रिलने जाती है तो वो किताप हो जाता है और यहाँ पर शीन उसे बोलती है कि मैंने तुम्हें जिस लोकेशन में बुला है वहाँ पर आजाओ तो जैसे ही वो आती है वो उसे अंदर जाने ही नहीं दीती यहाँ पर शीन उसे बिन मतलब का माने लगती है और अपने बॉडिकार्ट से कहकर उसका मुंडी एक बड़ी से पोट के अंदर डानने लगती है इसके बाद में शीन मिस्टर लू को कॉल करती है जहाँ पर मिस्टर लू से बूलते है कि मैंने सुना है शाओ और उसका बेटा तुम्हारे साथ है तो भी शीन बोलने लगती है कि हाँ मुझे गलत फैमी हो गई थी तो मैं अब उन दोनों के साथ अच्छी बांडिंग बनाने के कोशिश कर रही हूँ जहाँ पर शाओ पीचे से आवास करती है और यह मिस्टर लू को सनाई दे देता है तो मिस्टर लू बोलते है कि शाओ क्यों चिल्डा रही है यहाँ पर शीन उन्हें जूट जूट बोलने लगती है कि शाओ अच्छी खाना खालते टाइम चोग कर गई इसके लिए उसे कासी आने लगी यहाँ पर मिस्टर लू को उस पर एकीन नहीं होता तो वो उसे क्वेशन पूशन पूशने लगते है तो शीन उसे बोलती है कि आप उच पर ट्रस्ट करिये वो लग सही सलामत गयर पर आ जाएंगे फिर जैसे ही कॉल कट होता है तो फिर मिस्टर शाओ अपने सेकेटरी से बोलते है कि तुम्शीन का लोकेशन डूंडो और पता करो कि वो एक्साक्ली कहा पर है दूसरी और मिस्टर लू का सेकेटरी वो डिया ने रिजल्ट ले की आ जाता है और वो शाओ का लोकेशन भी पता कर लेता है डिया ने लोकेशन में साफ साफ लिगा होता है कि शाओ का जो बीटा है वो विस्टर लू का भी बीटा है फिर दूसरी और शीन वो गैरिश का शटर डाउन करवा देती है और उसको सोफा पर बिठा देती है आपे वो बोलने लगती है कि तुम यहाँ पर माईज रिबली मर जाओगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा तो उसका बोरी काट सबरसिती शाओ के मूँ में वो ट्रक्स डाल देता है जिसकी वज़र से वो दीरे दीरे मर सकती है और यहाँ पर वो बाकी के तीनों आदमी उसे परिशान करने लगते है और यह सारी चीजे शीन रिकॉर्ड कर रही होती है और इतने में ही मिस्टर लू का कॉल आ जाता है तो मिस्टर लू उसे शाओ को कॉल देने के लिए बोलते है तो फिर शीन बोलने लगती है कि शाओ अभी कॉल नहीं पिक कर सकती तो फिर मिस्टर लू शीन के साथ जिद करने लगते है जहाँ पर शीन को जबरदस्ती शाओ को कॉल देना ही होता है तो फिफो शाओ को बोलती है कि अगर तो मैं तुम्हारा भीटा जिन्दा चाहिए तो फिर मुझे उसे साथ बात करने के लिए दो इसके बात में शाओ लू के साथ अच्छे से बात करने लगती है जहाँ पर शीन वो कॉल वापस से लेकर बोलती है कि अब तो तुम उसकी आवाज सुनकर साथिसफाइड होना तो फिलू बोहने लगता है कि तुम तीन साल की बच्ची नहीं हो तो मैं तुम्हें अभी ही बता दू कि अगर कुछ भी शाओ को हुआ तो तुम जिन्दा नहीं बचोगी यहाँ पर शाओ गुसे में आकर अपना फोन फेक देती है और कहने लगती है कि तुम्हारी वज़र से मिस्टर लू आज मुझे नीचा दिखा रहे है और मुझे दम क्या भी दे रहे है लेकिन इतने में ही मिस्टर लू आकर शाओ को बचा लेते है यहाँ पर शीन उसे चुचुच बोलती है कि मैंने शाओ को मना किया था ऐसी लोगों के साथ बाते नहीं करने के लिए तो फिर मिस्टर लू शीन को यह थपर लगा देते है और बोने लगते है कि मुझे सब कुछ पता है कि तुम कितनी क्रूल इनसान हो और अपने सेकेटरी को उसी वहाँ से ले जाने के लिए कहते है फिर मिस्टर लू शाओ को उठा कर ले जाते है यहाँ पर मिस्टर लू की गार में बैटकर शाओ को वो तबा लगा रहे होते है तो शाओ को पेन हो रहा होता है जहाँ पर मिस्टर लू शाओ से कहते है कि अब तो हमें शादी कर लेनी चाहिए कि कि तुम्हारे बीटे का रियल फादर मैं ही हूँ यहाँ पर शाओ से बोलने लगती है कि पाट सार पहले मैं तुम्हारे फाइफ बने की हगदार थी अब नहीं यहाँ पर मिस्टर लू बोलते है कि मुझे फरक नहीं परता कि तुम कौन सा जॉब करती हो या फिर तुम कितनी चोटी हो मुझे इन सब चीजों से मतलब ही नहीं है मैं तुम से रियल प्यार करता हूँ और मुझे तुम से ही शादी करनी है फिर नएक से शाओ जब बाइक से अपने ओफिस जा रही होती है तो बहुत सारी गाड़ी वहाँ पर रुकती है और इसमें से पौरी गाड़ी बाहा निकलते है शाओ के लिए एक एक फ्लावर्स लेकर फिर शाओ तांगा कर टॉर्न लेने लगती है फिर दूस्ती गाड़ी में से निकलते है मिस्टर लू यहाँ पर शाओ लू को भोलती है कि अगर तुमने गल्दी से भी मेरी आइडेंटिटी आफिस में सब को बता दी तो तुम देख लेना तुम बच्चोंगी नहीं यहाँ पर मिस्टर लू हसने लगते है और बोलने लगते है कि मैं तुमें चर्णल मेनेजर की पोस्ट पर शिफ्ट कर दीता हूँ यहाँ पर लू वापस एक उस्टा हो जाती है और बोने लगती है कि तुम्हें इतना कुछ करने की कोई जर्वत नहीं है तुम बस इस बात का ध्यान रखना कि सब को ये ना पता लगे कि मेरा और तुम्हारा रिलेशन क्या है तो फिर वो वहाँ से चली जाती है और मिस्टर लू हसते हुए अंदर जाते अपने सेकेचरी से भी बोलते है कि ये तुम्हारी स्पेशल मेडम का ओर्डर है कि किसी को पिक आफिस में ना पता चले कि मेरा और उसका रिलेशन क्या है तो इस बात का तुम ध्यान रखना जब शाओ उस कंपनी के यहाँ पर भॉसती है तो फिर उसे उसकी स्कूल फ्रेंड फैंग मिलती है जहाँ पर वो उसे हेलो बोलती है फैंग को याद नहीं आ रहा होता कि शाओ कौन है तो शाओ उसे याद दिलाने लगती है जहाबर फ्रेंग उससे बोलने लगती है कि ओ तो वो तुम मी हो जो हाइट स्कूल में प्रेग्डेंट हो गई थी और कायब हो गई थी शाओ को यह सुनके बहुत बुरा लगता है फ्रेंग अंदर जाने लगती है इतनी में उस कंपनी के ओनर को किसी का कॉल आता है जो उसे कहता है कि हमारी कंपनी ने तुम में खरीद लिया है और हमारी वाइफ वहाँ पर तुमारे यहां पर ऐस इंटर्न चॉप करने आ रही है तो फिर वो लग बहुत कशर जाते हैं और सोशने रगते हैं कि यहाँ पर प्रेजिजन्ट की वाइफ as intern आने वाली है तो हमें यह opportunity को जाने नहीं देना चाहिए हमें उनकी वाइफ को बहुत अच्छे से treat करना चाहिए और अच्छे अच्छे projects करने चाहिए तो फिर वो employee बोलने लगती है कि आज तो यहाँ पर दो दो intern जाने वाले हैं तो हमें कैसे बता चलेगा कि कौन प्रेजिजन्ट की वाइफ है तो फिर वो boss बोलने लगता है कि तुम साफ साफ देख सकती हो एक बहुती luxurious कार से पहार निकली है अंदूस्ट्री एक simple सी motorcycle पर आई है तो obvious ही बात है luxurious कार वाल ही उनकी वाइफ होगी फिर जब fang वहाँ पर जाती है तो वो अपना नाम बोलती है तो फिर वहाँ का boss बोलने लगता है कि मैडम आपको प्रेजिजन्ट करने के कोई जरुवत नहीं है हमें पता है कि आप प्रेजिजन्ट की वाइफ हो यहाँ पर fang इस चीज़ का फाइदा उठा लेती है और बोलने लगती है कि ओ, मैंने तो उने मना किया था आपको बताने के लिए यहाँ उसे पूछती है कि तुम पहले से ही शादी शिदा हो यहाँ पर वो बोस उसे पूछने लगता है कि आप इने जानती हो तो फिर fang बोलने लगती है कि यह पता नहीं कौन है स्कूल में किसी के साथ इसने अफैर किया और फिर स्कूल वालों ने उसे वाहाँ से निकाल दिया इसके बांदे वहाँ का इंपलाई उसका मज़ाक उड़ारे लगता है पिर जैसे ही वो लग अपने ओपने ओपन आफिस में जाते है वहाँ की एक इंपलाई शाओ को काफी बना के देने के लिए बोलती है तो शाओ जैसे ही fang को काफी देती है fang उसे बोलने लगती है कि मैं एरी गेरी काफी नहीं पी सकती मुझे हाथों से बनी काफी चाहिए वन्ना मुझे ऐलर्जी हो जाएगी तो फिर वो employee शाओ को बोलती है कि तुम यहाँ से 3 किलमेटर स्वाक करके जाओ वहाँ बहुत अच्छी हैंडमेट काफी मिलती है शाओ उसे बोलने लगती है कि fang के तो हाथ पर ठीक है तो अगर उसे पीनी होगी तो वो खुद लेकर आएगी मैं यहाँ पर जॉप करने आए हूँ किसी को काफी सोफ करने नहीं इंपलॉई उसके साथ बहस करने लगती है शाओ को गस्ता आने लगता है लेकिन वो सोचती है कि अगर वो जादा बूलने लगी तो उसकी आइडिंटिटी रिपील हो जाएगी इसलिए शाओ चप चप जाकर काफी लेकर आ जाती है जब शाओ फैंग को काफी देती है तो वो काफी फैंग चार पुचके गिरा देती है और सबी लोग वहाँ पर उसे सिंपर्ती देने के लिए आ जाते है फैंग उसे बोलने लगती है कि क्या तुमें पता भी है ये कितनी महिंगी और रिच ब्रैंडड ड्रेस है मैंने ये मिशेल से मंगवाई थी यहाँ पर शाओ बोलने लगती है कि मुझे तो नहीं याद कि मैंने ये ज्रेस कब त्यार की थी और ये चीज़ शाओ मन में बोल रही होती है फिर शाओ फैंग को बोलने लगती है कि ये ज्रेस तो मिशेल जैसी लगती ही नहीं बिल्कुल फेक लगती है यहाँ पर फैंग उस पर पर रख जाती है तो शाओ अपने चीज़े क्लियर बोलने लगती है कि मिशेल की ज्रेस में कि मिशेल की ड्रेस में एक स्पेशल तरीके की स्टिचिंग होती है और वो तुम मुझे यहाँ पर दिखे नहीं रही तो फिर फैंग बोलने लगती है कि तुम जैसी अंग्राजुएटेड लोगों को ये चीज़े कैसे पता होंगी तुम अपना मूबं रखो तो ही बैतर होगा इतने में वहाँ पर वहाँ का बोस आ जाता है जहाँ पर फैंग बोस को बोलने लगती है कि शाओ को लगता है कि मेरी ड्रेस फेक है और यहाँ पर वो मुझे सुना रही है तो फिर उसका बोस शाओ को फैंक से माफी मांगने के लिए बोलता है तो शाओ उन सब को समझाने लगती है कि ये मिशेल की ड्रेस होई नहीं सकती मैं लिख के दे सकती हूँ कि ये फेक है और वो एक फोटो प्रूफ भी बताती है जहाँ पर लोगों को उससे बिलीव नहीं हो रहा होता तो फिर शाओ एक बहुत अच्छा प्लैन बनाती है और फैंक को बोलने लगती है कि ठीक है मैं मानती हो मेरी कलती है तो क्यों ना तुम प्रेसिडन के साथ हमारी मीटिंग कर रहा हो ताकि हमें पता चले कि तुम फेक वाइफ हो या फिर रियल यहाँ पर फैंक सोचने लगती है और इतने में ही वहाँ का बोस भी बोलने लगता है कि हाँ तुम मीटिंग करवा दोना बहुत अच्छा होगा यहाँ पर फैंक कुछ बोल नहीं पा रही होती तो वाँ की एंप्रवाइ बोलने लगती है लगता है कि तुम हमें नीचा दिखा रही हो यहाँ पर फैंक बोलने लगती है कि ऐसा कुछ नहीं है मेरी फैंमली बस बहुत जादा पूरी है तो फिर उसका बहुत कुछ बोलनी की वाला होता है इतने में फैंक बोलती है कि ठीक है नेक्स वीक में तुम सबको मेरे विला ले चलूंगी इसके बाद में जब फैंक कॉम्पिनी से घर जा रही होती है तो उसके डाट उसे कार में से पुला रहे होते है और फैंक यहाँ सबको चूट बोलती है कि वो तो मेरे driver है फिर fang अपने डाट को बोलने लगती है मुझे कैसी भी करकी एक villa अरेंज करके दो मुझे मेरे friends को वहाँ पर ले जाना है तो इसके friends उसे Mr. Lu का ही villa ले जाने के लिए बोलते है जहाँ पर fang सभी अपने employees के साथ बहुत जाती है शाओ को वो villa को जाना पेचाना सा लग रहा होता है लेकिन उसे याद नहीं आ रहा होता तो फिर शाओ fan को बोलने लगती है कि क्यों ना तुम इस villa का खाना हमें टेस कर रहा हूँ मैंने सुना है कि यहाँ पर international left खाना बनाने के लिए आते है तो फिर वो employee भी बोलने लगती है कि हाँ मैंने सुना है यहाँ पर servant बनने के लिए भी बढ़ाए भी PhD करनी परती है क्योंकि यहाँ के लोगों का level बहुत आए है तो फिर fan खबरा आ जाती है क्योंकि वो villa के अंदर नहीं जा सकती थी तो फिर fan अपनी mom को call लगाती है जो वहाँ पर as a mate काम करती है और इसे बोलने लगती है कि मेरे friends कुछ आने वाले है तो dinner ready रखना तो इसकी mom बोलती है कि यहाँ पर यह order हमें सिर्फ Mr. Lu और उसकी wife दे सकते है तुम नहीं तो फिर fan को अपर चिलाने लगती है और बोलने लगती है कि मैंने जैसा कहा है वैसा करो इसके बात में जब वो लोग अंदर जाते है तो fan अपनी mom को बोलने लगती है कि जाओ जाकर lunch पहले ready करो यहाँ पर किसी को भी सचा ही पता नहीं होती कि वही fan की mom है और यहाँ पर शाओ एक plant को बहुत अच्छे से देख रही होती है तो फिर fan की mom उसे देखकर सोचने लगती है कि मैंने इसे कहीं तो देखा है तो फिर fan उसकी mom पर चुला कर उससे वहाँ से बेश देती है और शाओ से वो बोलने लगती है कि तुम जिस प्रांट को टच कर रही हो उसे दान से टच करना क्योंकि ये सारे प्रांट मेरे हस्बने अबराइट से लाए है तो फिर वहां के एंप्लोईस उसका मजा को डाने लगते है इसके बाद में शाओ अपना दिमाग और चलाती है और फैंक को बोलने लगती है कि अब हम यहां तक आ ही गए है तो क्यों ना तुम हमें पूरे घर का एक टूर दे दो ताकि मेरी जैसे गावाली की आगे खुल जाए तो फिर जैसे ही वो लोग जाने लगते है फैंक को समझ नहीं आ रहा होता कि वो पासवार्ट में क्या डाले यहां पर शाओ से बोलने लगती है कि तुम्हें पासवार्ट भी नहीं बता फिर वो बॉस बोलने लगता है कि मैदम के पास इतनी सारी प्रापरटीज है तो वो हर एका पासवार्ट कैसे याद रखेंगी फैंक बोलती है कि मुझे जब पासवार्ट याद आएगा तो फिर मैं यहां पर वापस आँ जाओंगी तो फिर वो लग जाने लगते है लेकिन जैसे ही शाओ उस लोग पर अपना हाद लगाती है वो अपने आप खोल जाता है तो फिर लोग देखकर शौक हो जाते है और फैंक चूट जूट बोलने लगती है कि कुछ दिन पहले ही मैंने इसे यहां पर पार्ट टाइम वर्क करनी के लिए हायर किया है ताकि वो पैसे कमा पाए तो वो बहुत बोलने लगता है कि हमारे यहां पार्ट टाइम वर्क करना अलाओ नहीं है तो फिर शाओ सोच में पर जाती है कि तुमने मुझे कब जौब पर रखा इसके बाद में सभी लग जब बैलकनी में जाते है तो फिर फैंक एक नेकलस को उठाती है और इसे जान बुचकर पहनते वे दोर देती है यहां पर शाओ को बहुत ज़ादा गुज़ा आ जाता है तो वो इसे बोहनने लगती है कि तुम्हें शरमना प्र जान कोई चीज नहीं है क्या तुम्हें पता भी है यह नेकलस कितना कीमती है और इसे वाफ से रिपेर कर नहीं पा सकते तो फिर यहां पर फैंक बोलने लगती है कि यह मेरी प्रापर्टी है मैं जो भी करूँ इससे तुम्हें क्या लेना देना है यहां पर शाओ को बहुत जादा गुस्सा आजाता है तो शाओ बोलने लगती है कि लगता है तुम्हें सबक सिखाना ही पड़ेगा तो फैंक बोलती है क्यों तुम्हें लगता है कि यह प्रापर्टी तुमारी है तो शाओ बोलने लगती है कि हाँ यह प्रापर्टी पहले से ही मेरी थी तो फिर फैंक अपनी मॉम को कॉल करकर बलाती है और सबको बोलने लगती है कि मैंने यहां की मेट को कॉल करकर बुलाया है तो वो सब को सच्छा ही बताएगी कि यहां की ओनर कौन है तो फिर उसकी मॉम जैसे ही उपर आती है वो अपनी आखे चुपा रही होती है और चूट बोल रही होती है तो फिर शाओ उन्हें बोलने लगती है कि मैं आपको एक आखरी मौका दे रही हूँ सच बोले के लिए जहाँ पर वो कुछ नहीं बोल पाती तो फिर सब एंपलोईस बोलने लगते है कि शाओ तुम्हें फैंक से माफी माफी मागने ही पड़ेगी यहाँ पर फैंक भी उसे नील डान होकर माफी मागने के लिए कहती है लेकिन शाओ उसे बोलने लगती है कि माफी तो तुम्हें मुझसे मागने चाहिए तो कि तुम मिस्टर लू की वाइफ बनने का प्रिटेंड कर रही हो तो फिर सब यहाँ पर हसने लगते हैं शाओ के उपर यहाँ पर शाओ बिला के मैनेजर का कॉल करकर बुला रही होती है तो फिर फैंक की माम उसे रोकती है तो फैंक उसकी माम को ही रोक लेती है और बोलती है कि तुम रुको इसे कॉल करने दो मैं भी देखती हूँ कि आखिरे किसी कॉल लगाती है तो फिर फैंक बोने लगती है कि शाओ इतना जादा टाइम हो गया है अब तक वहां का मैनेजर वहां पर क्यों नहीं आया है तो फिर रेट करते करते शाम हो जाती है इतने में ही वहाँ का मैनेजर वहाँ बरा आ जाता है तो वो एंपलॉई उसे उल्टा सीधा बोलने लगती है कि क्या तुम सब्सक्रिम मैनेजर हो या फिर खाले दिखावा कर रहे हो तो वो मैनेजर उसे थबर मार देता है और इतने में ही FANG की माम नीचे बैठ कर रोने लगती है और वो एमपलॉई गिर्गिराते वह FANG के पास आती है और बोलने लगती है कि तुम इसका गुस्त करो इस मुझ पर हाट उटाया है तो फिर FANG भी गुसे में उस पर हाट उठा देती है और वहां से जाने लगती है तो फिर वो मैनेजर उससे रोक कर बोलता है कि तुमने जो नेकलेस दिस्ट्रॉई किया है वो मिस्टर लू की वाइब का था यहाँ पर शाओ धीडे से जाकर उस मैनेजर के कानों में बोलने लगती है कि मुझे मेरी आइडेंटिटी अभी रिवील नहीं करनी तो फिर वो मैनेजर बोलने लगता है मिस्टर वाइब करती हो गई इसके बाद मैं फैंग वाँ से भाग जाती है और सबी लोग वाँ से चले जाते है यहाँ पर फैंग की माम सारे से अच्छाई शाओ को बता रही होती है बोलने लगती है कि मैं ये जॉप नहीं जोड सकती मैं फैंग के डावरी के लिए पैसे जमा कर रही हूँ तो फिर शाओ भी उसे बोलती है कि तुमें मेरे रियल आइडेंटिटी बताने की जरुवत नहीं है तुम यहाँ से जा सकती हो यहाँ पर सभी लोग फैंग से पूछने लगते है कि वहाँ का मैनेजर तुफ शाओ के साथ बहुत अच्छे से बेव कर रहा था और वो आप से जादा रिस्पेक्ट तो उसको दे रहा था और यहाँ के फिंगर प्रिंट्स में पास्फर्ट भी शाओ का ही है तो फिर फैंगों ने चूट जूट बोने लगती है कि मुझे आप सभी को सच बता ना ही होगा असर में शाओ और उस मैनेजर का चक्तर चल रहा है इस वज़े से मैं कुछ बोल नहीं पारी थी और यहाँ पर सभी लोग शाओ पर कुस्दा करने लगते है और उसके पीड पीचे उसके बिराई करने लगते है इसके बाद में शाओ जब नेक्स डे आफिस में आती है तो वो एमप्लॉई चान बुचकर उसके उपर पानी फेक देती है और उसका फोटो निकालने लगती है और वीडियो में भी बोलने लगती है कि दीखो यह कैसे लड़कों को अपनी जार में फसाती है तो फिर फैंग उटकर पूरने लगती है कि तुम्हें ऐसे लोगों से तूर रहना चाहिए क्या पता इसमें कोई इंफेक्शन हो तो फिर वो एमप्लॉई एक कीडे मानी दवावस पर स्प्रे करने लगती है तो फिर शाओ वो लेकर उसकी ओपर वापस स्प्रे कर देती है तो फैंग यहाँ पर कुणसा हो जाती है उतनी मी वहाँ पर उनका बॉस आ जाता है तो फिर वो एमप्लॉई अपने बॉस से कम्प्लीन करने लगती है तो इसका बॉस हाँ को चिलाने लगता है और जल्दी से चेंज करके आने के लिए बोलता है इसके बाद ने मीटिंग में सभी लोग एक इंपॉर्टन प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस कर रहे होते है जो होता है मिस्टर वैंग का तो शाओ वहाँ पर आती है जहाँ पर बोस उसे वो न्यू टांस देते है फिर जब वो मीटिंग खतम हो जाती है तो फैंग उसे बोलने लगती है कि आल दे बेस्ट बेट में बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेरेशन करना और यहाँ पर शाओ को कुछ समझ नहीं आ रहा होता तो फिर शाओ जब वहाँ पर जा रही होती है तो मिस्टर लू अपना असिस्टेंट से बोचते है कि आगे शाओ के बाचे में कौन है तो फिर उसका असिस्टेंट बताने लगता है कि वो Mr. Wang का assistant है तो फिर Mr. Lu अपने assistant को बोलते है कि जो भी room में शाओ enter कर रही है ध्यान रखना कि वो room safety से बढ़ा हो तो जैसे ही शाओ वहाँ पर बैठती है और Mr. Wang को वो सारे instructions दे रही होती है तो Mr. Wang उसे पुरी तरीके से देख रहे होते है तो फिर शाओ का द्यार Mr. Wang को चला जाता है तो फिर शाओ उसे बोलने लगती है कि आप ये क्या कर रहे हो जहाँ पर Mr. Wang उसे कुछ पीने के लिए देते है यहाँ पर शाओ वो पीने से मना कर देती है और बोलने लगती है कि मुझे alcohol से allergy है तो फिर मिस्टर वैंग उसे जबरदस्ती बोलने लगती है यह तो मैं alcohol को refuse नहीं कर सकती और यह तो contract में भी लिखा है और यह हमारे friendship को आगे बढ़ाने के लिए है इसके बाद वापस से शाओ से मना करने लगती है लेकिन फिर मिस्टर वैंग उसके साथ जबरदस्ती करने लगते है तो लेकिन वो ड्रिंक पीने के बदले वो सारा alcohol मिस्टर वैंग के मुपर के रहा देखती है और वहां से जाने लगती है लेकिन वहां का security उसे जाने नहीं देता तो फिर वो पाकने लगती है जहांपर मिस्टर वैंग उसके साथ जबरदस्ती करने लगते है तो वो उसे दाका मार के थब पर मार देती है यहांपर शाओ से वार्निंग देती है कि अगर तुमने कलती से भी मुझे वापस टच किया तो मैं तुम्हें सिंदा नहीं छोड़ूंगी यहांपर वैंग डरने की आक्टिंग करने लगता है और बोलने लगता है कि तुम्हें नहीं पता कि तुम किस से पंगा ले रही हो इतने में ही मिस्टर लू की एंटरी होती है और वो मिस्टर लू को बोलने लगता है कि मैं तो बस मजाग कर रहा था मुझे माफ कर दो तो मिस्टर लू से पैसे ठका दिये देते है जहाँ पर मिस्टर वैंग जूर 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 बोलने लगता है कि शाओ ने ही मुझे सेडियूस किया था और वो मेरे साथ ये सारी चीज़े कर जाई थी जहाँ पर मिस्टर लू बोलते है कि हाँ मीरी वाइब तुम्हारी जैसी थाई है जिलोगों को सेड्यूस करते फिरे जहाँ पर मिस्टर वैंक उनसे गिर-गिरा कर मावी मावी मागने लगता है तो फिर मिस्टर लू उसके अपर कुस्ता होने लगता है और बोलते है कि अब तुम्हे सदा भी नहीं होगी जहाँ पर मिस्टर वैंक शाओ के पैर में गिर-गिराते है तो शाओ भी उन्हें धका देती है तो वैंक खुद को थप पर मारते हुए बोलता है कि मैं सच में मापी मांगना चाता हूँ जहाँ पर मिस्टर वैंक को मिस्टर लू के बोडिकाट लेके चले जाते है और फिर मिस्टर वैंक वहां से शाओ को लेके कर जाते है जहाँ पर शाओ मिस्टर वैंक से नराज होती है और मिस्टर वैंक शाओ से उसका टेंशन जाते है और बार बार उससे बुलाते रहते है शाओ मिस्टर लू को उस थैंक की बोलती है उसकी जान मचाने के लिए यहाँ पर वो बोलने लगता है कि इसके लिए मुझे थोड़ा रिवार्ट अब मिलना ही चाहिए जहाँ पर वो उसे कालों पर किस्ट मंगता है तो शाओ वाँ से उठकर चली जाती है यहाँ पर शाओ जब आफिस में आती है तो वो बोलने लगती है कि मिस्टर वैंक के साथ सारे कॉर्परेशन्स बंद कर दिये करे है यहाँ पर सभी लोग उस पर बढ़कने लगते है और वहाँ का बोस भी उसे बोलता है कि तुम अपना समार पैकर कर अभी के अभी यहाँ से निकल जाओ फिर बात में शाओ बोलती है कि क्या तुमने नियूस नहीं देखा कि उसने क्या किया है तो फिर सभी लोग वो नियूस देकर शौक हो जाते है तो फिर बास बोलने लगता है कि कुछ भी हो हमें तो लॉस हुआ है यहाँ पर शाओ बोलने लगती है कि भले ही हमने ये डील को लूस कर लिया है लेकिन हम लूग अपनी के साथ में कुलाब कर सकते है बास भी उसे बोलने लगता है कि तुम जूट बोल रही है लेकिन शाओ सबको वो एग्रिमेंट देखने के लिए बोलती है जिसने लोग के सिगनेटर्स भी होते है और सबी लोग बहुत जादा खश हो जाते है तो फिर फैंक उस डॉक्युमेंट को लेकर जमीन पे फेक देती है और बोलने लगती है कि ये तो एक फेक कांट्राक है तो फिर शाओ उस पर गुज़ा हो जाती है फिर शाओ बोलने लगती है कि मैं इस ग्रूप के प्रेजिडेंट की वाइफ हूँ और तुम बस एक मामूली इंटर्न हो तो तुम इतना बड़ा काम कर रही नहीं सकती और सभी को लगने लगता है कि वो कांट्राक्ट फेक है यहाँ पर उसका बहुत से थापर मारता है और उसे बहार निकालने की कोशिश करता है इतने में ही वहाँ पर लू का असिस्टन आता है जो बोलने लगता है कि मैं मिस्स शाओ के साथ हमारे आगे की कोलाबरेशन के बारे में बात करने आया हूँ जहाँ पर उनको यह सब फेक लगने लगता है तो वो बोलने लगता है कि मुझे शाओ के साथ डिसकॉर्शन करने है लेकिन लगता है अब वो पॉसिबल नहीं है तो फिर शाओ आकर बोलने लगती है कि देखा मैंने कहा था ना कि ये कांट्रेक्ट सच है तो फिर बोस वो कांट्रेक्ट उठाकर बोलने लगता है कि क्या सच में ये कांट्रेक्ट रियल है तो फिर वो आदमी बोने लगता है कि क्या तो मैं मिस्टर लू के सिगनेटर्स पर शक है तो फिर बोस बोने लगता है कि एक मामूल यसी इंटर्न ने मिस्टर लू का साइन ले लिया ये चीज़ सोच के मैं हैरान हूँ इसलिए मुझे यकीन नहीं हो रहा था यहाँ पर शाओ की काम का सारा क्रेडिट वैंग लेने लगती है यहाँ पर मैनेजर वैंग जूट जूट बोने लगता है कि फैंगी उसकी वाइफ है तो फिर शाओ बोने लगती है कि तब इतना फेक और जूट कैसे बोल सकते हो यहाँ पर फैंग उसके जूट के साथ जूट बोने लगती है तो फिर शाओ बोलने लगती है कि जूट बोलने से पहले तुमारे मुझ गत्राते नहीं है क्या तो फिर सबी एंप्लॉईज उसकी तारीफ करने लगते है और शाओ की बिदाई करने लगते है और शाओ हरसने लगती है तो फिर वो मिस्टर वैंग को बोलती है कि क्योंकि अभी प्रोजेक्ट मेरे अंदर है तो क्या मैं उसे डिजाइन कर सकती हूँ तो मैनेजर बोने लगता है कि अब जैसा चाहो वैसा ही होगा दूसरे और फैंग वो प्रोजेक्ट आकर शाओ को देने लगती है तो शाओ नाटा करने लगती है कि उसे फैंग दिखी ही नहीं और उसमें फैंग की कोई बात ही नहीं सुरी तो फैंग उस पर बढ़कने लगती है तो फिर शाओ नाटा करने लगती है कि ओ प्रेजिडंट की वाइफ मुझे माप कर दो मैं इतने बड़े बड़े प्रोजेक्स नहीं करती फैंग उसे में आकर वहाँ से चली जाती है फैंग जो वापस आती है तो वह वापस से उसे वह प्रोजेक्ट देने की कोशिश करती है तो शाओ उसे साफ साफ बना कर देती है कि तुमने सभी के सामने ये प्रोजेक्ट लिया है तो तुम इसे ही करोगी इतने में वहाँ पर बोछ आने लगते है जो उसे बोलने लगते है कि तुम्हें मिस्स फैंग की मदद जरूर करनी चाहिए वो तुमें इतना बड़ा मौका दे रही है फिर फैंग वापर से बोलने लगती है कि मैं मिस्स लू हूँ और इसके कारण ये तुम्हारी ट्यूटी बनती है कि तुम मुझे हल्प करो और मैं जैसा बोलू वैसा करो यहाँ पर शाह उसे कुछ नहीं बोलती दूसरे दिन फैंग और उसकी वो एंप्रोई शॉपिंग करनी के लिए जाती है जहाँ पर शाह भी होती है फिर फैंग वाँ की एंप्रोई को बोलती है कि मुझे सबसे लेटिस कलेक्शन देखने है और सबसे एक्सपेंसिव वाले तो फिर वाँ की एंप्रोई बोलने लगती है कि हमारे आप पर जो भी सबसे लेटिस है उसे आप बिना ट्राइ कि खरीदना होगा और अगर आप ट्राइ उसे कर रहे हो तो उसे आपको पका बाय करना होगा आप उसे ऐसे छोड़ नहीं सकते उसे फ्रेंट बोलने लगती है कि तुम्हें पता भी है कि तुम किससे बात कर रही हो ये विस्से प्रेजिडन की वाइफ है तो फिर ये सुनके वो एंप्लोई शोक हो जाती है फिर उसे चीज़े बताने लगती है फैंक जब शाओ को वाँ देखती है तो वो एंप्लोई को उसे वहाँ से निकालने के लिए कहती है तो वो एंप्लोई उसे निकालने लगती है तो शाओ उसे बोलती है कि तुम्हें पता है न तुम लोट्स को ब्रेक कर रही हो तो वो employee बोलने लगती है कि हम पूर लोगों की बातों में ध्यान नहीं देते और उन्हें entertain भी नहीं करते और अगर ऐसे लोग यहाँ पर होंग तो store का environment खराब हो जाएगा तो फिर शाओ इस पर भटक जाती है और बोलने लगती है कि क्या मैं headquarters में तुम्हारी complain कर दू इतने में वो shop का manager वहाँ पर आ जाता है तो वो से complain करने लगती है फिर शाओ यहाँ पर fang का बोलने लगती है कि मैंने तुम्हें थोड़ दिर के लिए नाटा करने के लिए क्या दिया तुम lifetime में से ख्लू का नाम यूस करने लगी हो अगर तुम सचने प्रेसिजेंट की वाइफ हो क्यों ना ये दोनों skirt तुम buy कर लो तो फिर हमें सब कुछ सच पता चल जाएगा यहाँ पर fang चोट बोलने लगती है कि बहले ही मेरा card unlimited है लेकिन मैं ऐसे चोटी मोटी चीज़े यहाँ से नहीं लूगी जहाँ पर मेरा चग्रा हुआ हो तो फिर वो वहाँ से जाने लगती है तो वहाँ का मैनेजर fang को रोग देता है और बोलने लगता है कि मैं हम अभी इसे यहाँ से बाहार निकालते है तो फिर वहाँ का मैनेजर शाओ को बाहार निकलने के लिए बोलता है और इसे नीचा दिखाने लगता है फिर वहाँ पर fang की friend भी हसने लगती है वहाँ किसी को तक call कर कर बोलती है कि यहाँ के shopping mall को हमेशा के लिए blacklist कर दो और सबी को लगने लगता है कि वो बस मजाग कर रही है और दिखावा कर रही है तो फिर वहाँ के employee security guard को call कर कर बलाती है इतने में ही वहाँ पर Mr. Fang का secretary भी आ जाता है जहाँ पर manager इसके बारे में बुराए कर रहा होता है तो उसका secretary आकर उसे धप पर मार देता है और उसे बोनने लगता है कि तुम्हें पता भी है कि तुम किसके साथ जबान लडा रहे हो और वो उसे हमेशा के लिए job से निकाल देता है तो फिर शाप बोनने लगती है कि आप से गलती हो गई है मैं यहां की मैडम नहीं हूँ वो तो सामने ख़री है वो यहां की मैडम है तो फिर वो मैनेजर बोलने लगता है कि मुझे जितने सच्चाई पता है मैं तो बस वही बोल रहा हूँ तो वहां की एमपलॉई फैंगे कदमों में आकर माफी मागने लगती है और फैंग को कुछ समझ नहीं आ रहा होता जहां पर फैंग उस एमपलॉई को अंदका मार देती है और वहां से चली जाती है यह जाने के पाद मैनेजर उसके बहुसे सौरी बोलने लगता है लेकिन यहां पर शाओ के उपर वो एमपलॉई चेर जाती है और उसे मारने वाले होती है इतने में ही वहां का बहुसे थपर मार देता है और बूलता है कि तुम प्रेसिजन के वाइफ के साथ ऐसा कैसे कर सकती हो वो तो फेक थी और यह रियल है फिर वो दोनों शाओ से माफी मांगने लगते है फिर शाओ उन दुनों को माफ की बिना वहाँ से चली जाती है यहाँ पर बॉस अब को अनाउंस कर रहा होता है कि सभी लोग अच्छे से बीहेव करना मिस्सिर लू अच आने वाले है तो फिर वहाँ की एंप्राइ बोलने लगती है कि मिस्सिर लू आज तो आपके हस्बिन आने वाले है मिस्सिर लू कर शाओ देखकर कन्फियूस हो जाती है अब बोने लगती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तो फिर वहाँ का वोस बोने लगता है कि तमीज से बात करो तो वो बोलने लगती है कि सोरी सोरी मिस्टर लू आप यहाँ पर क्या कर रहे हो विस अभी लोग पैट जाते है तो फिर मिस्टर लू बोलते है कि ऐसी तु पिंटर्न्स को ट्रीट करते हो और मिस्टर लू फिर उसे माफी मांगने के लिए बोलते है कि तुम इससे अभी के अभी माफी मांगो फिर बापने बॉस बोलता है कि ये तो सिर्फ एक मामूली इंटर्नी है जहाँ पर मिस्टर लूग बोलने लगता है कि मैं ऐसी कामपनी में वर्क नहीं कर सकता जहाँ पर लोग एंप्लोईस को रिस्पेक्ट नहीं देते तो फिर उसका बोस सब्रजस्ती माफी मांगने लगता है और फिर शाओ इशारे में मिस्टर लूग को बाहर जाने के लिए बोलती है जहाँ पर उसका बोस आकर शाओ को जाने के लिए बोलता है तो फिर फैंग को लगता है कि वो उसे बुला रहा है और यहां पर फैंग शाओ को तपर मालने वाली होती है लेकिन शाओ से रोख लेती है फिर पिस्टर लू और शाओ एक रूम में मिलते है जहां पर वो से किस करने की कुशश करते है लेकिट शाओ उन्हें रोकती है और बोलने लगती है कि यहां में अभी कंपनी में है और कंपनी में हम अफेड नहीं कर सकते यहां पर सबी एमप्लोईस फैंक को बोलने लगते है कि वो तो आपको यहां देखने के लिए आये थे तो फिर वा शाओ के साथ क्यों बात कर रहे है तो फिर वा जूड़ जूड़ बोने लगती है कि शाओ के जरूर पिटाई हो रही होगी वो ये सारे मामने प्राइविट में करना चाते है जहाँ पर मिस्टर लू आते है और बोने लगते है कि हम एक स्पेशल अवार्ड रखेंगे तो यहाँ पर शाओ और फैंक के बीच में चग्रा होने लगता है जहाँ पर फैंक शाओ के जाम लगा देती है कि कैसे ही मेरे हजबन के साथ लट कर रही थी तो फिर शाओ बोने लगती है कि तुम्हें सच पर लगता है कि तुम प्रेसिडंट की वाइफ हो यहाँ पर वो बोनने लगती है कि हाँ मैं ही हूं मिस्स लू तो फिर शाओ बोनने लगती है अब तो तुम्हारा बहुत हो गया तुम अपनी हदे पार कर रही हो पर बातने मिस्टर लू वहाँ पर आते है जहाँ पर मिस्टर लू एक्सिलिन परफॉर्मेंस का आवार्ड दे रहा होते है और वहाँ पर नाम होता है मिस्स ली का तो फिर फैंग गुट जाती है और सबी लोग तालिय बजाने लगते है तो जब लू से आता हुआ देखता है तो बोलने लगता है कि जहां तक मुझे याद है ये तो ट्रजेक्ट में भी नहीं थी सारा ट्रजेक्ट तरशाह ने किया है तो फिर मिस्टर वैंग तो फिर मैनेजर वैंग जूट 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 बोलने लगता है और इसके बाद में सबी के सामने सारी सच्छा ही सामने आ जाती है कि रियल वाइफ मिस्टर लू की शाही है ना कि फैंग तो सबी लोग फैंग पर इंग्साम लगाने लगते है कि फैंग की वज़े से हमने ये सारा छूट बोला और फांग ने हमें विक्टिम बनाया यहाँ पर मिस्टर लू उन दोनों को फायर कर देते है इसके बात ने मिस्टर लू शाओ को रिंग के साथ प्रपोस करते है और अपने कंपनी के 51% शेयर्स भी देते है और इसके साथ यह मूवी यहां पर खत्म हो जाती है